नमस्कार दोस्तों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने यूटुब चनल पर तो दोस्तों यूपी बोर्ड परिख्या परिणाम 2019 को लेकर आप सभी के लिए बहुत बड़ी खुसकबरी है फाइनली यूपी बोर्ड के द्वारा फाइनल अपडेट आ चुक पर दोस्तों स्वागत है और आज के टाइम सुबह के टाइम यहां पर देखिए अपरेल पचीस दोचर उननिस और यहां पर बारा बच के 31 एम पर अपडेट करी गई है अगर आपको यकीन नहीं हो रहा तो इस पेच को मैं एक बार रिफ्रेस कर देता हूं उसके बाद आ जाएगी वैसे की वैसे आप लोग यहां पर देख सकते हैं सेम टू सेम वही न्यूज ओपन हो रही है यूपी वोड ट्वल्थ रिजल्ट 2019 यूपी एमसपी टू डिक्लियर इंटर रिजल्ट इन उत्रप्रदेश टुड़े एट यूपी एमसपी डॉट एजू डॉट रिक्वेस्ट है कि वीडियो अगर अच्छा लगे तो एक लाइक कर दीजे और यूपी बोड से जूड़ी पल-पल की अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बैल आइकन को प्रेस करना बिल्कुल भी मत भूलेगा यहां देख सकते हैं दे यूपी बोड ट आप लोग यूपी एमस्पी जो इसकी ओफिसल वेबसाइट है जाके वहां पर चेक कर पाएंगे चलिए जल्दी से देख लेते हैं फूल इंफोर्मेशन आप लोग यहां पर देख सकते हैं इन उत्तर प्रदेश दे यूपी बोड रिजल्ट टूजन नाइटिन फोर क्ला आप लोग जो उत्तर प्रदेश की स्टुडेंट है वो है रिजल्ट को अपने डाउनलोड भी कर सकते हैं इस वेपसाइट के माध्यम से examresult.net उसके बाद यहां पर कहा जा रहा है कि there has been no confirmation from the UP board official यह जो news यह यूपी बोड की official की तरफ से confirm नहीं की गई है it is anticipated that the UP MSP 12th result will be declared today लेकिन आज जारी होगा और this year a total number of 26,11,319 student appear for UP board 12th examination इस साल बार्मी कक्षा में 26,11,319 टोटल जो student है उन्होंने exam दिया हुआ है the UP माध्यमिक शिक्षा परिक्षा परिक्षा इस responsible to conduct class 10-12th board examination across उत्तरप्रदेश जो UP board है वो पूरे उत्तरप्रदेश में दस्मी और बार्मी का परिक्षा जो है तो organize कराया था the UP MSP successfully accomplished its job conducting both the class 10-12th board exam as per the decided schedule of the UP board exam यहाँ पर कहा जा रहा है कि जो schedule decide हुआ था उसी के according सारा काम हुआ है उसके बाद यहाँ पर बताया जा रहा कि आपका exam कप से लेकर कप तक हुआ था और how to check के अंदर आपको बताया जा रहा कि आप लोग कैसे check कर पाएंगे सबसे पहले आप लोग इनकी दो official website वहाँ visit करेंगे दिन इसके result वाली link पे click करेंगे जो कि आपको home page में ही मिल जाएगा उसके बाद जो registration number वगएरा आपको fill करना होगा जैसे कि मैंने कल भी बताया था और उसके बाद आपका result आपके सामने होगा तो बहुत जल्दी है आप सभी को आपका result मिल सकता है तो उमिद करता हूँ कि वीडियो में दीगे information अच्छी लगी होगी जल्दी मिलते हैं next update में तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद